नमस्कार, हाल बाजार में आपका स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं दिन भर के शेयर बाजार की उठक पटक की। आज market कितना चढ़ा, कितना डाउन हुआ, इसी के बारे में इस वीडियो में तफसील से बात होती है। एक नज़र डालें दुनिया भर के Share market पर तो तमाम दुनिया भर के जो बड़े Share market हैं, इंडेक्सेस हैं, आज हरे निशान पर बंद हुए, जबकि कल इन सबकी क्लोजिंग रेड निशान पर हुई थी। लेकिन आज जब दुनिया भर के शेयर बाजार में तेजी आई तो हमारा भारत का शेयर बाजार कैसे पीछे रह सकता था। भारत के शेयर बाजार में भी शानदार तेजी देखने को मिली। आइए शुरुआत करते हैं nifty से। nifty आज 410 अंकों की मजबूती के साथ सोलह हज़ार पाँच सौ अंठावन पर बंद हुआ, जबकि ओपन देखेंगे तो यह ओपन, ओपन हुआ था 16,515 पर और दिन भर में इसने 16,748 का हाई भी लगाया। बाजार की नज़र टिकी थी कि nifty आज 16,700 या 16,600 के लेवल तक बना रह सकता है, लेकिन वहाँ तक नहीं बना रह पाया और इसने सोलह हज़ार पाँच सौ अंठावन पर अपनी क्लोजिंग दी। जबकि आप देखेंगे इसका जो प्रीवियस क्लोजिंग था वो सोलह हज़ार दो सौ सैंतालीस था। यहाँ से देखें तो करीब करीब 400 अंकों की मजबूती के साथ nifty बंद हुआ है और इसका रेजिस्टेंस लेवल है सोलह हज़ार आठ सौ सतासी। यदि कल nifty सोलह हज़ार आठ सौ सतासी के लेवल को पार करके यहाँ पर क्लोजिंग देता है 800 के लेवल के आसपास, तब माना जाएगा कि बाजार में स्टेबिलिटी बनी रह सकती है और अगले दिन भी Share market में तेजी देखने को मिल सकती है। इसका सपोर्ट लेवल है सोलह हज़ार पैंसठ। हालांकि nifty इतना नीचे नहीं आएगा, इसकी उम्मीद बहुत कम है। अब बात करते हैं बीएसई के सेंसेक्स की, तो सेंसेक्स आज एक हज़ार तीन सौ अट्ठाईस अंकों की मजबूती के साथ पचपन हज़ार आठ सौ अंठावन पर बंद हुआ है, जबकि आपको मैंने कल बताया था कि लगभग एक हज़ार अंकों के टूटने के साथ कल सेंसेक्स बंद हुआ था, लेकिन आज उससे अधिक की मजबूती के साथ सेंसेक्स आज बंद हुआ है। ओपन हुआ था पचपन हज़ार तीन सौ इक्कीस पर और इसने दिन भर में छप्पन हज़ार एक सौ तिरासी का हाई भी लगाया। बाजार की नज़र टिकी थी कि nifty सेंसेक्स जो है कम से कम छप्पन हज़ार के लेवल तक बना रह पाएगा, लेकिन यहाँ तक नहीं बना रह पाया और यह पचपन हज़ार के लेवल पर जाकर बंद हुआ। हालांकि आप प्रीवियस क्लोजिंग देखेंगे तो चौवन हज़ार था, चौवन हज़ार पाँच सौ उनतीस। यहाँ से देखेंगे तो करीब करीब तेरह सौ अंकों की मजबूती के साथ सेंसेक्स बंद हुआ है। इसका रेजिस्टेंस लेवल है छप्पन हज़ार आठ सौ बिरासी। अगर कल सेंसेक्स छप्पन हज़ार आठ सौ बिरासी के लेवल को पार करके यहाँ पर या आठ सौ के लेवल तक भी क्लोज होता है, तब माना जाएगा सेंसेक्स में अगले दिन भी शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। और इसका सपोर्ट लेवल रहेगा तिरपन हज़ार नौ सौ तैंतालीस। हालांकि तिरपन हज़ार के आसपास सेंसेक्स आएगा या आएगा तो फिर ऊपर भी उठ जाएगा, लेकिन यहाँ तक आकर क्लोजिंग देगा इसकी संभावना बहुत कम है। अब हम लोग बात करते हैं आज कौन-कौन से कंपनियां का जो शेयर्स हैं काफ़ी हाई प्राइस पर यानी कि हरे निशान पर बंद हुए हैं और कौन-कौन सी कंपनियां हैं जिनके शेयर्स रेड निशान पर बंद हुए हैं। तो देखिए आज जिन जिन कंपनियों के शेयर चढ़े हैं उसमें ऑटोमोबाइल्स और बैंकिंग सेक्टर की कंपनियां आगे रहीं। Bajaj finance, H D F C bank, I C I C I bank और टी सी एस जैसी कंपनियों के शेयर्स हरे निशान पर बंद हुए हैं। जबकि एफ एम सी जी के सेक्टर्स के लिए आज दिन अच्छा नहीं था। एफ एम सी जी के सेक्टर के दिग्गज कंपनियों के शेयर्स आज रेड निशान पर बंद हुए हैं। इसमें ब्रिटानिया, नेस्ले और हिंदुस्तान यूनिलीवर जैसे दिग्गज कंपनियां शामिल हैं। इनके शेयर्स आज रेड निशान पर बंद हुए हैं। उम्मीद है कल बाजार में रौनक बनी रह सकती है, तो कल अगर रौनक तेजी के साथ बनी रही तो इन सब कंपनियों के शेयर भी हरे निशान पर बंद होंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, कुछ सीखने और जानने को मिला होगा। अगर मन में कोई सवाल है या कोई सुझाव है तो हमें जरूर बताएं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, शुभ रात्रि।